जब तीर दिखाएंगे वीडियो दिखाएंगे तो उसम not among the graphs की जगह گला लाइर डृएब टूर्फ नकर हम यहां पे नहीं आर रहा है यहां जैसे विक्तार और किसी ने किया अभिए वाल एकृते आयोगहरे को सब्सक्राти तो फिर आप उनको क्या पता होगे हइं अब पैजा रिख वे तेस के लिप करो एब करो एक बॉक्स ओपन होगी सो इस ने अंदर बहुलाइं सी यह सेजह करना है जिसके एक को तूल के आपको बनाना है हमें कॉनसे tool के द्वरा drawing मिनाना है? line के द्वरा अब इसमें line कौन सा है? कैसे बता चलेगा? line लिखा है, एसे बहुत प्लेका कर्सर को लेगा हम अपने pointer को लेके जाएंगे लिख के आजाएगा, यह line tool है हम अपने को लेके जाएंगे कायब है यह और तूल है कि अगर तो बता देता है प्र हम अपने वीडियो में इसको लाइंटिक कर रखें रेक्टेंगल से यह उबल से कि यह आपकर लाइन टूल है इस टूल के तूल के त्वरा आप इस ड्रोईंग को बनायेंगे इसको select करना हैं कई वाल क्या होता है उज आके यहां पर click कर देते हैं उनको राफ़ा में click कर दिया है और द्रॉइन बनाते हैं। भीना select कि आए हैं यह चीज़ है अब फिर गाएंगे सर हमने तो आपने बताया लाइन टूल हमने सलेक कर लिया हमारा तो ड्रोई नहीं हो रहा थी लाइन टूल से फिर आप क्या ग़रो तो उस समय फिर दुबारा शेट आप्शन पर लाइन टूल को सलेक किया है असो नहीं जैसे हम बोई टूल को सलेक करते हैं तो हमें कैसे पना रंडो और धूझ्द लिए कि वो सलेक नहीं करेंगी नहीं कि यह हमें कैसे पता चलेगा वो तो बोल दीए कि नहीं सर हमने सलेक किया हुगा है गल्ती से उसके लिएज binge के ओपर उनल पोईंट रका हुगा है सब्सक्राइब करेंगे जब भी वो किसी टूल को सलेक्ट करेंगे वो हाइलाइट हो जाएगा तो ऐसे ही पता चलेगा कि उन्होंने लाइन टूल सलेक्ट किया है अक्वा नहीं कि खेलिया रहे सबको अब जोई इस बॉक्स को नौन रखेंगे जो यह देखिए हम विना सिप्ट की के साथ लाइन टूल के दौरा बॉक्स को बना रहे हैं लाइन जीचेक हो रहा है अब चाहें तो खुद ही इसी टाइम कर सकते इसको यह तो आपको जीचेक चाहें दिख रहा है ड्रोइंग करते समय यह पिक्सल का प्रॉब्लम है अगर ऐसा हो रहा है फिर कोई बात नहीं है अब इसे ठीक कर सकते है शिफ्ट के साथ पर अब बनागे देखिएगा अब यह बॉक्स बनाना आपको जब आप राइंगल बनाएंगे न विडियो में दिखाया जाएगा अपको फिर आपको प्रॉब्लम दोनों का पजा चलेगा कि क्या चीज़ है यह सब आपको क्लियर होगा जब आप ठैक्टिकली इस चीज़ को क समझते जाएंगे और जहां डाउट होगा हम आपको क्लियर कर देंगे तो आपको बैठ के नहीं समझना आपको प्रैक्टिकली उस चीज़ को करना है जो बताया जा रहा है क्लियर है सभी फॉक्स बनाएंगे दिखाएं लाइंटू चे तोड़ा या पूरे सीप पे लाइंट को ड्रैग करके दिखाएं विदाउट सेफ्ट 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 विदाउट सेफ्ट सेफ्ट सभी लोग पहले वीडियो देख लें यह लाइंट करनेगा तरीका क्या होता है जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी फाइल अब आप अपने पॉरेंटर को मैक्सिम है दोनों चेत्र में एक सेफ्ट को रेड कलर से दिखाया गया है इस तूर को लाइंटर कहते हैं जब आपको एमेश पेइंट में कोई लाइंट ड्रो करनी हो तो आप लाइंटर का उप्योंग करेंगे आए सेखे की लाइंटर का उप्योंग कैसे उप्योंग करते हैं दोनों विंडो में दिखाया जा रहे हैं कि विंडो एक्सपी है और विंडो सेवेन है आप भी हमार मिनिवेश प्रूट के इसमें सेप्स नहीं यहां पर उस सेप्स नहीं दिख रहा है न एक बार वीडियो वाले वीडियो वाले एक स्की सेवेन में यह प्रॉब्लम दिख रहा है आपे दिख रहाने है यहां पर यहां अंपर डाइनथेऊ हो को एक परक्ति talks कर exactamente है यहां पे shapes है, shapes लिखा हुआ है, उसको कैसे click करेंगे आप, इस problem को कैसे click करेंगे आप, यहां पे shapes कहीं आपको दिख रहा है, मतलब जो a car align wind है, वो आपको कहीं दिख रहे हैं, यहां पे shapes पे click करा यह न, बज्चों को तुस्तरा में समझते नहीं आगा न, तो आप कि कहां पे click करना है, तो मैं यह बता रहा हूँ आपको, अब बताओ कि कहां पे click करना आपको, यहां पे click करेंगे, box open होगा, उसके बाद, क्या select करना है आपको, line tool, क्यों क्योंकि हम line tool के दोरा चित्र को बनाना, सीख रहे हैं, clear है, सबसे पहले आपको line tool select करना होगा, अभी जो view से सिफाय जा रहा है, क्या चित सिफाय जा रहा है, कि line tool को कैसे draw करते हैं, line tool को कैसे draw करते हैं, यह सीख रहे हैं, ध्यान से सुनी तरीका क्या है, तो select किये, आप line नहीं खिच सकते हैं, line tool से आप सिर्फ और सिर्फ line draw कर सकते हैं, इंक line खिचने के बाद, line में आपको, दो white color से बिंदू दिखाय देंगे, line tool से जब आप line draw करेंगे, तो क्या होगा, दो dots दिखेंगे, जो बिंदू पहलाती है, जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, white color ही है, दिखना है आपको, यहीं मताया जाएगा ना तो, यह आपको उनको समझाना है, उसके बाद, पहले तो आप वीडियो पुरा सुना लेंगे, उनको समझा देंगे, मैं आपको बस समझाने के लिए तरीका क्या है, इसलिए वीडियो भी रोप रहा हूं, और पैट्डी गडी भी दिखा रहा है, आप भी कर सेकते हैं student को समझाने के लिए, लेकिन उनको पह चैट के लेफ बटन से एक बार क्लिक कर दे, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, तो आप उस लाइन से दूसरी लाइन नहीं जोड़ पाएंगे, तो ये जाए चित्र को देख, अच्छा ये बताईए, जो ये डॉट्स हैं, कौन से विंडो में आती हैं, विंडो सेवन में ही विंडो एच्पी में ये पॉब्लम नहीं है, आप जो लाइन ड्रैग कर देंगे, जाँ छोड़ देंगे, पॉइंटर के लिए बटन को बचा देंगे, आप दूसरी लाइन को ड्रैग कर सकते हैं, पर विंडो एच्पी में कहा है, कि आप एक लाइन को ड्रैग कर देंगे जैसे यहां लिखाया दार है, इसको आप जहां चाहें, कर सकतें आप, कर सकतें इसको, कब जब यह dot रहेंगे, अगर एक पर हटो फिर इसे दुबारा नहीं कर सकतें, दुबारा करने के लिए क्या करना हुबदा, आप इसे हटाएंगे, डिलीट करेंगे, अंडू कर सकते हैं अब उनको बोलेंगे अंडू करें लो नी समझे उनको उनको बोलेंगे इसे erase करलो आप erase करने के लिए क्या करोगे eraser tool को select करेंगे यानि rubber तो select करेंगे यह rubber आप उनको explain कर देंगे उसके बाद मिटा सकते हैं उससे यहां पर क्या दोश्चन होगा एक बाद रोबर टू कुश्ट है यहां पर जब तक था वो पॉइंडर का नीचे आया तो रोबर टू बन जा अब देक यह एक बाद साइज पिसाद इसे कम गए इसके साइज अगर यही ठीक है बड़ा साइज है इरेजर का बड़ा साइज है अगर यह छोटा होता है अब यह इरेजर टूल आपने सेलेक किया देके छोटा सा दिगरा है कहेंगे कि सर मुझज ने इसके size को बढ़ा करना है तो आप उनको क्या बता होगे इरेजर के size को बढ़ा करने के लिए आप उनको कैसे कर रहा होगे size पर जाना होगा ठीक है size पर जाके जो सबसे बढ़ा वाला thickness of size है उसको लेंगे उसके बाद इसे करने हैं कहेंगे सब इससे भी बड़ा चीए इससे भी बड़ा करना है तो बड़ा करेंगे तो जून से तो करेंगे पर आपके line के भी size बढ़ता जाएगा यह उत्राइं पॉफेक्ट होगे